दोस्तों, मेरे पास ऐसे पेशेंट आते हैं, मेरे पास ऐसे पेशेंटों को कॉल आते हैं जो मुझसे पूछते हैं, सर हम हमारे पेनिस यानी लिंग पर ऐसा कौन सा स्प्रे लगाएं जिससे वो खड़ा हो जाए, उसमें जान आ जाए या उस टाइट हो जाए, टाइमिंग बढ़ जाए। ऐसा स्प्रे बता दीजिए हमें, ऐसा स्प्रे बता दीजिए जिससे हमारा लिंग फिर से सख्त बन जाए, ऐसा स्प्रे बता दीजिए जिससे हमारा टाइमिंग बढ़ जाए। दोस्तों, स्प्रे आजकल बहुत डिमांड में चल रहे हैं और ऐसे डॉक्टर्स भी हैं जो आपको बर्बाद करने में लगे हुए हैं। वीडियो बनाते हैं कि ये स्प्रे ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ये स्प्रे लगाइए आप, ये स्प्रे खरीद लीजिए। मैं हूं आयुर्वेदिक Dr.Mukul sharma और यहाँ मैं आपको सच्चाई बताता हूं कि कैसे आपको बर्बाद किया जा रहा है सेक्स के नाम पर, कैसे आप केमिकल खाकर अपनी आने वाली लाइफ बर्बाद करने वाले हो। ओके, तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप कोई भी स्प्रे लगाते हैं अपने पेनिस पे तो 99% आज के समय एलोपैथिक यानी कोई स्टेरॉइड वाली ही चीज़ होगी। ज़्यादा सारे मान लो, मैं तो कहता हूँ 100% ही मान लो, लगाना ही नहीं है। गलती से भी एक ऐसा इस पे आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है कि आयुर्वेद, एलोपैथ कोई भी आप ट्रीटमेंट लोगे सही नहीं होगा, आप पर पूरा शरीर खराब हो जाएगा, क्योंकि नसें खराब हो जाती हैं, स्किन खराब हो जाती है, वो आपकी स्किन को मजबूत कर देती है, जिसकी वजह से आप कभी भी इरेक्शन प्रॉब्लम से दूर नहीं हो पाओगे, हमेशा लिंग ढीला ही रहेगा। समझ रहे हैं? ये स्प्रे वैसे ही घटिया जापानी ऑयल की तरह हैं जो आपके पेनिस को सूजन सूजा देते हैं, समझे? और आपको लगता है कि हाँ हमें मज़ा आ रहा है, लेकिन वो मज़ा कुछ दिनों के बाद सजा है ज़िंदगी भर की। 4 दिन का मज़ा और अगले आने वाले जो बचे 40 30 साल 20 साल 50 साल हैं वो बर्बाद है आपके। ये मैं आपसे वादा करता हूँ, ये मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए क्योंकि आप समझें इस चीज़ को। अगर आपको कोई भी बड़े से बड़ा यूट्यूबर, बड़े से बड़ा डॉक्टर स्प्रे, अंग्रेजी दवाइयाँ, इंजेक्शन या कोई भी कैप्सूल टैबलेट दे रहा है एलोपैथ में, अंग्रेजी में, और आपको एक हफ्ते में ठीक होने की गारंटी ले रहा है, एक महीने में ठीक होने की गारंटी ले रहा है, एक दिन से रिजल्ट देने की गारंटी ले रहा है, तो समझ जाइए आप गलत हाथों में हो, आप वहाँ बर्बाद होने वाले हो। आप सेक्स प्रॉब्लम को दूर करने वाले नहीं हो और सेक्स प्रॉब्लम लेने वाले हो। इस चीज़ का आपको नॉलेज होना चाहिए और ये नॉलेज मैं आपको दे रहा हूँ। तो आपको सभी से अपने अपनी तरफ से हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ, अपनी होने वाली आने वाली लाइफ को बर्बाद होने से अपने हाथों से बचा सकते हो, इन स्प्रे से दूर रहकर, इन पेनिस पंप से दूर रहकर, पेनाइल पंप आजकल आते हैं उनसे दूर रहकर, अंग्रेजी दवाइयाँ, अंग्रेजी यानी कि एलोपैथिक जो टाडाफिल, सिडनाफिल, मैनफोर्स, वियाग्रा, इनसे इंजेक्शन, टेस्टोस्टेरोन के इंजेक्शन लगवाने से बचें जितना भी हो सके। जो पांचवा स्प्रे तो आपको लेना नहीं, और जो मार्केट में जो केमिकल युक्त तेल बिक रहे हैं ना, जो कह रहे हैं कि आपको 2 से 10 कर देंगे, टाइमिंग 50 कर देंगे सिर्फ तेल लगाने से। अरे भाई साहब, तेल लगाने, मैं तो कहता हूँ हर इंसान को तेल में बैठ के डूब के बैठ जाओ आधे तक, खड़ा नहीं होगा।
कभी नहीं होगा। अगर वो केमिकल है तो हो जाएगा, और केमिकल आपको पता है क्या करेंगे, चार दिन के मज़े, चालीस दिन के आगे चालीस साल के सज़ा। ठीक है, अगर आपको रियल में मेरी वीडियो में बताई हुई चीज़ें अच्छी लगी हैं तो प्लीज़ एक शेयर आपकी तरफ से बनता है, अपने ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर कीजिए और जो नौजवान युवा हैं उनकी ज़िंदगी बचाइए, अब आपके हाथों में है।